रुई के तकिए जितनी नरम आज हम लोग ये chocolate sponge cake बना रहे हैं, इससे बनी हुई ब्लैक फॉरेस्ट केक देखिए कितनी नरम है। और मेरे चटोरों कैसे हुआ आप? आपने सबसे ज़्यादा नरम, रुई जितनी नरम तो बहुत सुना होगा। ये केक का टेस्ट है ना नंबर वन आता है, बहुत टेस्टी केक बनती है। तो चलिए बनाते हैं घर में बिना अंडों के कुकर में chocolate sponge cake. पहला मेन चीज़ दूध, ना गर्म होना चाहिए ना ठंडा। Room Temperature में 1 cup दूध मतलब 240 ml ये मैंने इस्तेमाल किया है। इसमें हम लोग Vinegar डालेंगे। Vinegar 1 ½ टीस्पून, ये मैंने 1 टीस्पून डाल दिया और हाफ़ टी स्पून। अगर आप नींबू का जूस इस्तेमाल करना चाहते हो तो 2 टीस्पून यूज़ करिएगा। इन दोनों को मिक्स करना है एक बार और 10 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे। जो खाने का सोडा या Baking Soda होता है ना, उसके साथ ये रिएक्शन कर कर केक को फुलाएगा। केक को बनाने के लिए कोई भी बड़ा सारा बर्तन ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर कुकर इस्तेमाल किया है। ये आउटर लिड वाला 10 लीटर का कुकर है। बड़ा बर्तन में केक ऊपर की तरफ से भी अच्छी तरह सिकती है। कुकर के अंदर हीट फैलाने के लिए नमक या रेत इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं हमेशा ये नमक इस्तेमाल करता हूँ। ये नमक आप इसमें डालकर फैला दीजिए नीचे और ये नमक बारी बार बेकिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। शुरू में 5-10 मिनट है ना नमक से स्मेल आ सकती है, तब आप कुकर का ढक्कन खुला रख दीजिए ताकि वो स्मेल चली जाए। नमक से हाइट बढ़ानी पड़ेगी तो फटाफट आप इसके ऊपर एक कटोरी रख दीजिए स्टील की, या फिर आप है ना कोई भी स्टील का बर्तन रख सकते हैं, कोई डब्बे का ढक्कन रख सकते हैं। मैं नॉर्मली ये रिंग कटर इस्तेमाल करता हूँ तो मैंने ये ही यहाँ पर रख दिया है। हाइट बढ़ेगी तो केक नीचे से नहीं जलेगी। अब फटाफट हम लोग कुकर का ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन में रबड़ की गैस्केट नहीं होनी चाहिए और सीटी भी नहीं होनी चाहिए। मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट हम लोग ये कुकर को गर्म करेंगे, तब तक केक का बैटर बनाते हैं। केक का बैटर के Ingredients मैं आपको ग्राम में और कप में, टेबलस्पून में दोनों चीज़ बता रहा हूँ एक ही साथ। सबसे पहले हम लोग तेल डालेंगे। तेल की क्वांटिटी है 3 टेबलस्पून। ये रिफाइंड तेल है 45 ग्राम। साथ ही में Butter, Butter भी मैंने 45 ग्राम इस्तेमाल किया है जो 3 टेबलस्पून होता है। Butter से केक हार्ड बनती है, तेल से केक सॉफ्ट बनती है, लेकिन Butter से फ्लेवर आता है, इसलिए मैंने दोनों इस्तेमाल किया है। अगर आपको केक ज़्यादा नरम चाहिए तो सिर्फ तेल डालिएगा। नेक्स्ट हम लोग इसमें पाउडर चीनी डालेंगे। ये मैंने मिक्सी में चलाकर चीनी का पाउडर बनाया है 45 ग्राम, ये है 1/3 cup. अब इन तीनों चीज़ों को अच्छी तरह फेंटना है जब तक ये एक जैसा ना दिखे, वरना क्या होता है केक में ना जगह जगह चीनी के दाने दिखेंगे। एक मिनट के आसपास आप इसे फेंट लीजिए कोई भी चम्मच या विस्क से। उसके बाद हम लोग इसमें डालेंगे सेकंड मेन चीज़ जो कि है Condensed Milk. Condensed Milk को मिठाई मेड या मिल्क मेड भी बोला जाता है। इसकी क्वांटिटी है 240 ग्राम। मैं ग्राम से डाल रहा हूँ, अगर आप कप से डालना चाहते हैं तो इसमें 3/4 cup आपको Condensed Milk डालना है। Condensed Milk के बिना भी केक बन सकती है, इतनी नरम, लेकिन वो टेस्ट नहीं आएगा। अगर आपको टेस्टी केक बनानी है तो Condensed Milk ज़रूर से डालिए।
कैसे बनाना है Condensed Milk घर में? बहुत आसानी से दूध और चीनी से बन जाता है। मैं उसकी रेसिपी नीचे कमेंट में शेयर करूँगा। अब बस इसको वापस से फेंटना है, दो से तीन मिनट कम से कम। जितना ज़्यादा फेंटेंगे उतना अच्छा रहेगा, लेकिन इसको फेंटने के टाइम पे ना बहुत ताकत लगती है, ये हार्ड हो जाता है। तो आप एक डेढ़ मिनट फेंटने के बाद ब्रेक ले सकते हो मेरे जैसे। मैंने अभी ब्रेक लिया है दूसरा काम करने के लिए। ड्राई Ingredients को हम लोग मिक्स करेंगे। एक बोल के ऊपर मैंने छन्नी रख ली, इसमें हम लोग अभी Maida डालेंगे। Maida की क्वांटिटी है 195 ग्राम, आप 200 ग्राम भी ले सकते हो। कप में ये वन एंड हाफ कप्स है, one cup and half cup. Next हम लोग इसमें डालेंगे Cocoa Powder, क्योंकि चॉकलेट केक है, इसके बिना तो बनेगा नहीं। ये 4 टेबल स्पून Cocoa Powder है, ग्राम में 28 ग्राम। एक ग्राम कम आ रहा है इसमें, लेकिन कोई बात नहीं। हम लोग अब इसमें है ना Baking Powder डालेंगे। Baking Powder बहुत ज़रूरी है डालना। इसकी क्वांटिटी है वन एंड हाफ टी स्पून। मैं अभी हाफ टी स्पून से डाल रहा हूँ, इसलिए तीन बार डाला है। खाने का सोडा भी इसमें डलेगा, दूध के साथ रिएक्शन करवाना है ना, तो ज़्यादा नहीं डालना ये, वरना केक कड़वी और एल्यूमिनियम का टेस्ट आएगा केक में। हाफ टी स्पून सिर्फ Baking Soda डालना है। पूरी डिटेल रेसिपी मैं नीचे इंग्रेडिएंट लिस्ट बनाकर शेयर कर दूंगा, तो वो आप सेव करके रख लीजिएगा जब भी ये केक बनाओ। इसको अच्छी तरह छानना है एक बार, और आप देख सकते हो यही रीज़न की वजह से हम लोग स्ट्रेन कर रहे थे। जो भी ये Cocoa Powder की गुठली है ना, इसको पास कर देंगे। अपने ड्राई Ingredients मिक्स हो चुके हैं, इसको एक और बार चम्मच से मिक्स कर देंगे और बैटर में जब डालेंगे ना तब एक और बार स्ट्रेन करना है। अगला मेन चीज़ जिसमें केक बनेगी, केक टिन आपको है ना स्टील कलर या सिल्वर कलर की लेनी चाहिए। डार्क कलर के केक टिन में केक बाहर की तरफ से ज़्यादा सिक जाती है। ये साढ़े सात इंच की केक टिन है, आप चाहो तो आठ इंच या साढ़े आठ इंच की केक टिन भी ले सकते हो, क्योंकि ये नीचे से खुलती नहीं है तो इसमें हम लोग बाद में Butter पेपर वगैरह अच्छी तरह लगाएंगे, तो वो प्रोसेस बाद में करेंगे बैटर बनने के बाद। बैटर बनाते हैं, अभी आप देख सकते हो थोड़ा सेट हो गया है, इसको वापस से अच्छी तरह फेंटेंगे। जो हम लोग ने दूध में Vinegar मिलाया था ना, वो अब इसमें डालना है। सारा नहीं, सिर्फ आधा अभी इसमें डालकर अच्छी तरह मिक्स करेंगे। जो गाढ़ा मिक्सचर बन गया है ना Condensed Milk Butter वगैरह का, इसको अभी पतला करना है। जब ये पतला रहेगा तो मैदे के साथ अच्छी तरह मिल जाएगा। अब ये पतला हो चुका है, तो जो हम लोग ने ड्राई Ingredients बनाए थे उसको फिर से इसमें स्ट्रेन कर देंगे, सारा नहीं आधा। आधा दूध का मिक्सचर और आधा ड्राई Ingredients इसमें डल चुका है। इन दोनों को मिक्स करना है एक बार, ज़्यादा देर तक और ज़्यादा फटाफट मिक्स नहीं करना, वरना आपकी केक हार्ड बनेगी।
चलो ये मिक्स हो गया तो अब बाकी के इसमें हम लोग ड्राई Ingredients डाल देंगे, मतलब वापस से छान कर, और जो दूध था ना वो भी इसमें डाल देंगे। सब कुछ इसमें आ चुका है ये बोल में। अब बस इसको इतना मिक्स करना है कि मैदा गीला हो जाए और ये बैटर एक जैसा ना दिखे। ज़्यादा अगर इसको फेंटेंगे तो केक हार्ड बनती है मैदा डालने के बाद। अब ये मिक्स हो चुका है दोस्तों, अपना केक का बैटर बिल्कुल रेडी है। लास्ट में हम लोग कोई भी स्पैचुला लेकर इसकी जो साइड्स है ना उसको फोल्ड करेंगे ताकि कोई भी जगह सूखा इंग्रेडिएंट ना रह जाए। आप देख सकते हो कितना बढ़िया केक का बैटर बना है। अब केक को बेक करने से पहले जो केक टिन है ना उसमें हम लोग ये बैटर जगह जगह लगा देंगे, जैसे फेस में क्रीम लगाते हैं ना बिल्कुल वैसे ही। ये हम लोग इसलिए कर रहे हैं ताकि जो पेपर है वो अच्छी तरह चिपक जाए। ये मैंने यहाँ पर पार्चमेंट पेपर इस्तेमाल किया है काट कर। अगर ये नहीं हो तो आप ए फोर पेपर या वाइट पेपर में दोनों तरफ तेल लगाकर भी इस्तेमाल कर सकते हो। बहुत सारी बेकरीज न्यूज़पेपर इस्तेमाल करती है, वो मैं आपको सजेस्ट बिल्कुल नहीं करूँगा, वाइट पेपर यूज़ कर सकते हैं। पेपर लगाने से अपनी केक जलने से भी बचती है और चिपकती भी नहीं है। पेपर लग गया अपनी केक में और आप देख सकते हो मैंने थोड़ा सा ज़्यादा एरिया रखा है, मतलब पेपर थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा है केक टिन से। ऐसे आप कर सकते हो अगर आप साढ़े सात इंच के केक टिन इस्तेमाल कर रहे हो तो। केक का बैटर अब हम लोग ये केक टिन में डाल देंगे और ये बेक करने के लिए बिल्कुल रेडी है। कुकर गर्म होगा तो ध्यान से खोलिएगा और ये स्टेप फटाफट करना है। मैंने ये पकड़ से पकड़ कर अपनी केक टिन को अंदर रख दी, इसका थोड़ा सा सेंटर भी मिला दिया। अब फटाफट हम लोग इसका ढक्कन लगा देंगे। ढक्कन में सीटी और गैस्केट नहीं होनी चाहिए, ये स्टेप आपको फटाफट करना है वरना जो बनाई हुई हीट है ना वो बाहर निकल जाएगी। फ्लेम को मीडियम लो रखना है और ये केक 40 मिनट में बनकर रेडी हो जाती है। अगर आपकी केक टिन बड़ी है 8 इंच या साढ़े आठ इंच की तो केक 30 मिनट या 35 मिनट में भी बन जाती है। जितना बड़ा बर्तन उतनी कम टाइम। मैं आपको ये एग्जैक्ट 40 मिनट बाद का सीन दिखा रहा हूँ। मैंने ये कुकर को ओपन किया और थोड़ा सा टच कर रहा हूँ केक को, बीच में आप देख सकते हो वापस से उठ रही है केक, मतलब स्पंजी है। एक टूथपिक को भी ऐसे इंसर्ट करेंगे। अगर शुरू में स्पंजी नहीं हो ना तो 5 मिनट और इसको सेकेगा फटाफट ढककर। टूथपिक भी साफ निकल गई, अपनी केक बिल्कुल रेडी है। अब इसको बाहर निकालते हैं। अगर ज़्यादा बेक करेंगे तो केक ड्राई हो जाती है, कभी-कभी क्रम्बल भी हो जाती है।
अब ये केक को फटाफट ठंडा करना है तो इसके लिए आप कोई भी टोपिया स्टैंड या ऐसा वायर स्टैंड के ऊपर केक को रख कर इसके ऊपर गीला कपड़ा ढक दीजिए। गीला कपड़ा ढकने से अपनी केक का ऊपर जो क्रस्ट है वो हार्ड नहीं होता है, केक ऊपर से भी नरम रहती है। ये केक को पूरा ठंडा करने के बाद ही निकालेंगे, वरना जो टेक्सचर है ना वो ख़राब हो जाता है, जो जाली है वो बैठ जाती है। केक पूरी ठंडी हो चुकी है, अब हम लोग इसको निकालते हैं। कोई भी चाकू वगैरह मैंने इसमें नहीं लगाया है, सीधा उल्टा कर रहा हूँ और ये केक एक बार में निकल गई। और क्या चाहिए ज़िंदगी में, एक बार में केक टिन से निकल जाए, खुशी मिलती है बहुत ज़्यादा। अब इसका पेपर भी निकालते हैं। बिल्कुल रुई के तकिए जैसे लग रही है अपनी केक, है ना। मैंने ये स्पॉन्ज केक से आज ब्लैक फॉरेस्ट केक बनाई थी। अगर आपको भी उसकी रेसिपी देखनी है तो कमेंट ज़रूर से करिएगा। ये ट्राइड एंड टेस्टेड रेसिपी है दोस्तों स्पॉन्ज केक की। मैं बहुत सालों से ये ऐसे ही बना रहा हूँ। इसका टेक्सचर तो आप देख ही सकते हो, बहुत स्पंजी और जालीदार है। टेस्ट का तो कोई मुकाबला ही नहीं है, मतलब बहुत ज़्यादा ही टेस्ट अच्छा आता है इसका। दही के केक से कंपेयर करें तो रिचनेस लगती है थोड़ी सी केक में खाते समय। आप ज़रूर से ट्राई करिएगा ये मेथड से। कैसा लगा वीडियो दोस्तों? ये तरीका आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। इसमें हम लोग ने कोई भी केक जेल, केक कॉन्सेंट्रेट वगैरह कुछ इस्तेमाल नहीं किया है। टेस्ट नंबर वन आता है। थोड़ी सी महंगी ज़रूर पड़ती है ये केक बनाना, लेकिन कभी-कभी बनाते हैं तो आप ज़रूर से बनाइएगा। मैं Condensed Milk बनाने का तरीका नीचे शेयर कर रहा हूँ, आप वो वीडियो भी देख सकते हो घर में Condensed Milk बनाने के लिए। मिलता हूँ जल्द एक और वीडियो के साथ। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक बटन, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक बटन।